जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा। जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा।
ओम शांति। क्या कभी आपने सोचा कि प्रकाश हमें इतना अच्छा क्यों लगता है, हमें अपनी तरफ आकर्षित क्यों करता है? दिवाली का त्योहार भारत में एक बहुत ही सुंदर त्योहार है जिसका महत्व सिर्फ सांस्कृतिक और धार्मिक नहीं बल्कि आध्यात्म भी है। तो हम अपने घर के कोने-कोने में मिट्टी के दिए जलाते हैं और ये मानते हैं कि उससे बुरी ऊर्जा यानी नेगेटिव एनर्जी समाप्त होकर पॉजिटिव एनर्जी, अच्छी ऊर्जा जागृत होगी। लेकिन क्या वास्तव में हम इस त्योहार का आध्यात्मिक रहस्य जानते हैं? क्योंकि जब हम इस रहस्य को जानकर इस त्योहार को मनाएंगे तो और भी मज़ा आएगा। क्या ये त्योहार हमारे मन के अंधकार को भी समाप्त करने के लिए एक इंडिकेशन है? और आज हमारा बहुत ही सौभाग्य जो हमारा मार्गदर्शन करने के लिए हमारे बीच हैं सीनियर राजयोगिनी जयंती दीदी जी, जो director of Brahma Kumaris overseas की हैं और आज वो हमारे साथ स्टूडियोज़ में हैं। तो आइए उनका स्वागत करते हैं। A very warm welcome to you Jayanti दीदी। और आज हम बात कर रहे हैं दीपावली के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि हम सबको लाइट्स अच्छे लगते हैं, हम सब लाइट की तरफ आकर्षित होते हैं and Diwali is the festival of lights. तो ये क्यों, ऐसा क्यों हमें लगता है कि you know हमें लाइट अच्छी लगती है? अगर आप किसी से पूछो तो वो कहेंगे नहीं, हमें अंधकार पसंद नहीं है।
ओम शांति। पहले तो दिवाली की बहुत शुभकामनाएं आपको हो।
थैंक यू दीदी।
बाकी तो आपका प्रश्न बिल्कुल अच्छा है और सही बात है कि मनुष्य को हमेशा रोशनी ही पसंद आती है। आप सोचो कि अंधकार में ठोकरें भी खाते हैं, अंधकार में चीज़ें गुम हो जाती है, चीज़ें हम ढूंढ भी नहीं पाते हैं, रास्ता कौन सा सही है वो भी हम देख नहीं सकते हैं। तो ये सब सारी समस्याएं जो आती है वो अंधकार में आती है।
जी।
तो आदि से जब अपने पास इलेक्ट्रिसिटी ना भी थी तो भी ज़रूर दिया जला लेते थे, कुछ लालटेन जला देते थे।
हम्म। जी।
फिर समय आया जो बस बटन दबाओ और बिजली आ गई।
जी। जी।
परंतु एक ये नेचुरल बात है क्योंकि जब रोशनी होती सब कुछ स्पष्ट नजर आता है।
हम्म।
जो भी सुंदर वस्तु है वो सुंदरता भी नजर आती है।
हम्म।
कहाँ कुछ ऐसे नुकसानकारक चीज़ है जिससे मुझे किनारा करके बच के रहना है वो भी हमें नज़र आता। तो ये सब लाइट के कनेक्शन की ही बात है।
जी।
दीदी, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि जैसे हम कई सालों से दिवाली मनाते आ रहे हैं, लेकिन क्या हम कई बार सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि क्या हम वास्तविक अर्थ से इसे समझकर कर रहे हैं? क्योंकि हमारे घर तो लाइट से you know जगमगा रहे हैं, इल्यूमिनेटेड हैं, हमारे घर में मटीरियलिस्टिक वेल्थ बहुत है, बट जो मन है उसमें हम देख रहे हैं कि डिप्रेशन बढ़ता जा रहा है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं, अ, ये जो जोत है ये कहीं और जगाने की ज़रूरत है। तो क्या है एक्चुअली?
<laughs> बहुत करके ऐसे देखा गया है कि जब सोसाइटी की ये गति आती है, जबकि हर बात में मटेरियलिज्म आ जाता, तो आप देखेंगे कि लोग खर्चा भी खूब करते हैं, वस्त्र भी खरीदते हैं, बर्तन भी खरीदते हैं, सोना चांदी, ज्वेलरी, ये सब कुछ खरीद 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 कंज्यूमर सोसाइटी की निशानी है।
हम्म।
तो कहेंगे कि कलयुग है, कलयुग के समय ऐसे ही होता, जो कोई भी बात की आध्यात्मिकता की शक्ति नहीं रहती, सिर्फ जो एक्सटर्नल शो की बातें हैं वही रह जाती।
हम्म।
तो आपने ठीक प्रश्न पूछा कि हम थोड़ा विचार करें कि ये सब कुछ इतना सुंदर संसार लगता है, इतनी जोत नज़र आ रही है, सब कुछ इतना स्पार्कलिंग, ग्लिटरिंग सब कुछ है, परंतु अंदर जैसे कि मानव की स्थिति ऐसे है जो खाली खाली, जिसमें अंदर का जो सुख हो, चैन हो, शांति हो, आनंद हो, वो बहुत कम नज़र आता है।
जगमगाता हुआ। जी। हम्म। हम्म।
तो चलो वर्ष में एक दिन, चार दिन, पाँच दिन ऐसे हम मना लेते हैं, परंतु रियलिटी में कि हमारे जीवन के अंदर वो सुख और शांति आ सके, वो होगा ज्ञान की प्रकाशता से। तो जब आत्मा की ज्योत हम जगाते हैं तो उस आत्मा की ज्योत का मतलब है जो आत्मा के अंदर ज्ञान की प्रकाशता हो।
राइट।
तो जब खुद को जानते हैं, परमात्मा को जानते हैं, कर्म फिलॉसफी को जानते हैं, सृष्टि चक्कर के आदि मध्य अंत को जानते हैं, ये सब जानकारी होने से जो आत्मा के अंदर प्रकाशता आ जाती है, तो फिर आत्मा कहती है हाँ अभी मुझे समझ में आया, पहले कुछ मुझे समझ नहीं आता था, अभी मुझे कई बातें समझ में आई है।
हम्म। हम्म। राइट।
तो मन उस घड़ी फिर शांत भी हो जाता, आत्मा के अंदर बहुत खुशी का अनुभव भी होता।
हम्म।
तो एक सचमुच हम दिवाली तब मना सकते। हाँ बेशक आप घर को रोशनमय बना लो, नए वस्त्र भी भले खरीद कर लो, मना नहीं है, परंतु सचमुच यदि हम सदा की सुख, शांति, चैन, आनंद की प्राप्ति चाहते हैं, तो जब हम ज्ञान की प्रकाष्ठा को आत्मा के अंदर ज्योत जगाते हैं तो सचमुच हमारा चेहरा ही बदल जाता, घर वही का वही होगा, परंतु एक नई प्रकार की रोशनी घर में भी आ जाती।
हम्म। बिल्कुल। और दीदी आपने थोड़ी देर पहले कहा कि सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं, तो लक्ष्मी की पूजा की जाती है दीपावली में, तो लक्ष्मी जी की पूजा करना ये आध्यात्मिक रहस्य क्या है इसका? क्योंकि आदि में जो लक्ष्मी नारायण थे, आज हम उनकी पूजा कर रहे हैं। आपने कहा ये कलयुग है, विच मीन्स ये हम अंत में आ गए हैं, तो इसका कनेक्शन क्या है यहाँ पे?
<laughs> आप देखो कि जब अंधकार होता तो कहते हैं कि लक्ष्मी जी नहीं आएंगी उस मकान में, और साथ साथ ये भी कहते हैं कि जहाँ स्वच्छता नहीं होंगी, सफाई नहीं होंगी, वहाँ श्री लक्ष्मी जी का आप आह्वान नहीं कर पाएंगे।
जी। हम्म। नहीं।
तो इसका मतलब न सिर्फ एक एक्सटर्नल बात है, परंतु आध्यात्मिक रहस्य इसका ये है कि जब आत्मा के अंदर स्वच्छता होंगी, जब आत्मा के अंदर इतनी सफाई होंगी, इतनी ज्ञान की प्रकाशता होंगी, तो उस समय लक्षण हमारे जीवन में आ सकते हैं।
हम्म। राइट।
कहते हैं कि if wealth goes, something is lost. If health goes, something more is lost. But if character goes, everything is lost.
hmm. Right.
तो उसका मतलब जो सच्चा सच्चा धन कहें, जो आत्मा की प्राप्ति कहें, जो ट्रेजर स्टोर खजाना कहें, वो है गुणों का खजाना, और लक्ष्मी का भाव है लक्षण।
हम्म।
तो जब ज्ञान की प्रकाशता के आधार से हम लक्षणों को धारण करते हैं, तो वो है हमारा खजाना, जिससे आत्मा सदा ही भरपूर रह सकती, जिसके साथ भी हम व्यवहार करेंगे, लेन देन क्या होंगी, खुशी की होंगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और जबकि अज्ञान है तो कभी आप मेरे से कुछ और अपेक्षा रख करके आते हैं और मैं थोड़ा कुछ बातों में व्यस्त हूँ, तो मैं कहेंगी अभी मेरे से बात नहीं करो, बाद में बात करेंगे।
<laughs>
कुछ मेरा टोन बदल जाएगा, चेहरा बदल जाएगा, वाइब्रेशन बदल जाएंगे।
जी।
तो मैंने आपको क्या दिया? मैंने तो आपको कुछ नहीं दिया, और ही शायद आपको मैंने दुख पहुंचाया होगा।
हम्म। राइट।
तो जो लेन देन होता है, यदि सद्गुण है अपने जीवन के अंदर, तो वातावरण जो घर का बन जाता है, खुशी खुशी का बन जाता। तो सचमुच सोने चांदी की बातें नहीं है, परंतु ये तो अमूल्य बातें हैं ज्ञान रत्नों की, जिससे हम उस ज्ञान धन से लक्ष्मी का आह्वान करके सद्गुणों की धारणा कर सकते हैं।
हम्म। एब्सोल्युटली। और जब हम ये धारणा अपने अंदर करेंगे सद्गुणों की, तो हम दूसरों को भी ये गिफ्ट कर सकते हैं, because Diwali is all about हम गिफ्ट्स लेते हैं, देते हैं। आपने कहा सोने चांदी और ज्वेलरी एंड यू नो वो सब, तो सबसे बेस्ट गिफ्ट क्या है दीदी जो हम किसी को दिवाली पे दे सकते हैं?
<laughs> आपके पास कुछ ना हो, समय भी कम हो, परंतु आपकी मीठी मुस्कुरान हो, आप मीठी मुस्कुरान से हर एक को आप मुलाकात करें, वो आपको कभी नहीं भूलेंगे।
जी। हम्म।
आपने कितनी भी और कोई वस्तु दी होंगी, वो तो शायद कबट में चले जाएंगे, क्योंकि हर एक के पास आजकल बहुत कुछ होता।
हम्म।
परंतु यदि आप किसके साथ दो प्रेम के शब्द का लेन देन करो, आप उनको कुछ अच्छी बातें सुनाओ, तो कहेंगे जब मैं पंद्रह साल की थी आपने मुझे ये इतनी अच्छी बात बताई जो मेरे दिल को छू लिया, मेरे जीवन को बना लिया। या कोई कहेगा मैं बहुत दिक्कत में था, बहुत मुंझा हुआ था और आपने मुझे ऐसी राय दी जिससे मेरे जीवन में रोशनी आ गई।
राइट।
तो यदि ज्ञान धन है जिससे सद्गुणों की धारणा है, फिर आप बांटते चलो। क्यों? आप जितना बांटते जाएंगे आपका खजाना बढ़ता जाएगा।
हम्म। बढ़ता जाएगा।
कारण कि ये ज्ञान धन अपना नहीं है, वो सागर है, बेहद का परम पिता परमात्मा निराकार Shiv है, वो हमें सब कुछ दे रहे हैं।
राइट।
तो जितना आप देते जाओ आपके पास और भी सागर है, लिमिटलेस।
राइट।
तो सागर के द्वारा आपको प्राप्ति होती जाएंगी और आप देते जाएंगे।
हाँ जी। और अविनाशी भी है, बिकॉज़ आजकल के गिफ्ट्स कहीं ना कहीं टूट जाते हैं, आउटडेटेड हो
आप सोचो, टूट जाते हैं। आज बहुत सुन, आ, किसने बहुत आपको बढ़िया गाड़ी दी और कल किसी ने बाय चांस पार्किंग करते समय उसको स्क्रैच कर लिया, <laughs> आपको कितना दुख होगा।
<laughs> राइट।
बस आधे दिन की खुशी थी और बस किसी ने ऐसे कुछ ठोकर लगा ली या ठोकर भी ना, थोड़ा सा स्क्रैच आ गया, आप कहेंगे हाय रे ये क्या हो गया।
हम्म। हाँ, मेरे हाँ, इट्स एज इफ स्क्रैच यहाँ पर लग जाता है बिल्कुल।
<laughs> आप सोचो कि जबकि हम देवता शब्द कहते हैं और हम श्री लक्ष्मी को देवी कहते हैं, श्री नारायण को हम देवता कहते हैं, और दोनों का जो कंबाइंड स्वरूप और चार भुजा वाली महालक्ष्मी हम कहते हैं जिसकी हम पूजा करते हैं, तो that's the combined form, Shri Lakshmi Shri Narayan.
हम्म। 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 नारायण।
परंतु आप सोचो जबकि शब्द ही आता है देवता, इसका मतलब देने वाला, दाता।
देने, दाता, हाँ जी, यस।
और नहीं तो, और लक्ष्मी का हाथ सदा ऐसे ही दिखाते हैं, बिल्कुल उसमें बेहद का जो कुछ है वो सबको दान देती जा रही है, सबको सुख भी देती जा रही है।
एंड कॉइन्स उसमें से फ्लोइंग। हाँ।
तो आज हमारा हाथ देने वाले का है या मांगने वाले का है?
हम्म।
तो आज आत्माएं कितना भी सब कुछ हो, परंतु फिर भी कहेंगे ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, नेबर के पास ये चीज़ है मुझे ज़रूर होनी चाहिए, या मेरे पास मॉडल लास्ट ईयर की है मुझे इस बारी की मॉडल चाहिए।
हम्म, हम्म।
तो वो चाहिए का जो होता है और मांगने का, चाहना का जो हम रखते हैं, उसे आत्मा अंदर कभी संतुष्ट नहीं हो सकती।
हम्म। राइट। हम्म।
परंतु जब हमारी भावना ये होती है कि परमात्मा के द्वारा मुझे कितना सब कुछ मिला है, मैं औरों को क्यों न शेयर करूं, कुछ न कुछ मैं देती जाऊं।
हम्म।
तो फिर वो शेयर करने से हमें और ही खुशी होती और जिसको प्राप्ति होंगी वो हमें दुआएं देंगे और परमात्मा हमारे को आशीर्वाद देंगे।
दुआएं देगा। हम्म।
तो तीन प्रकार की कमाई हो गई।
राइट, बिल्कुल।
हम्म।
अ, दीदी, जब हम लाइट को देखते हैं तो एक और क्वेश्चन ये आता है कि सारा खेल एक्चुअली लाइट का है, कि जब हम लाइट के अगेंस्ट होते हैं, आपने जो कहा कि आज हम मुझे ये चाहिए वो चाहिए, इट मीन्स हम किसी, जैसे किसी परछाई के पीछे भाग रहे हैं। और one simple shift and I think जैसा आपने कहा कि हम वो सारी चीज़ें जो ढूंढ रहे हैं वो सारी चीज़ें एक्चुअली जब हमें लगेगा मेरे पास ही है तो I can give to the others, राइट?
जी।
दीदी, आपने कबर्ड कहा कि हम कबर्ड्स को साफ करते हैं, बट माइंड के कबर्ड के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ों को हमने रखा है जो अभी हमने रिलीज़ नहीं किया।
हम्म।
आपने कार्मिक अकाउंट्स भी बोले थे कि टू अंडरस्टैंड कार्मिक अकाउंट्स, तो उसका दिवाली के साथ क्या कनेक्शन है?
आप देखेंगे कि पहले के दिनों में स्वास्तिका निकालते थे चोपड़े पर और फिर दिवाली के नए वर्ष के दिन वो पुराना चोपड़ा फिनिश करते थे, नया शुरू करते थे और उस पर फिर से स्वास्तिका लगाते थे।
यस, स्टार्ट करते थे। हम्म, हम्म,
तो उसका भाव स्व, सेल्फ, आस्तिक, जिसके पास ज्ञान हो, रियलाइजेशन हो, तो स्वास्तिका है स्व की पहचान।
हम्म।
और जब
हाँ, तभी Shubh Labh भी लिखते हैं।
जी जी, और फिर जब स्व की पहचान होती तो उसको कहते हैं अल्टीमेट विजडम।
राइट। हम्म। यस।
तभी Shri Ganesh जी की पूजा करते हैं और कभी उसको Shri Ganesh भी कहते हैं।
जी।
और जो कार्य आप Shri Ganesh से शुरू करेंगे वो कार्य सफल रहेगा। तो इसका मतलब कि जब हम अंदर आत्मा की दीवा को जगाते हैं तो वो शुभ कार्य हमारा शुरू हो सकता।
हम्म।
स्व की पहचान से, आत्मा की ज्योत जगने से Shri Ganesh जी का आह्वान करते हैं तो वो बहुत अच्छा सब कुछ सफल रहेगा, कोई विघ्न नहीं आएगा, विघ्न विनाशक बन करके हम चलेंगे।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि सेल्फ रियलाइजेशन है।
हम्म।
तो जब सेल्फ रियलाइजेशन होती तो उसमें हमें ये पता चलता कि मुझ आत्मा ने सारे कलयुग से अभी सतयुग में जा रहे हैं और फिर सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग किस तरह से हमने जन्म बाय जन्म एक एक युग में कैसे हमने बिताया है, हमें सारी पहचान हो जाती।
हम्म।
परंतु मेन बात तो ये आती अभी है कलयुग और हम जाना कहाँ चाहते हैं?
हम्म।
सतयुग में, डार्कनेस टू लाइट।
राइट। यस।
हम चाहते हैं कि अंधकार का समय जो आज चल रहा उससे हम निकलकर रोशनी अथवा दिन के समय सत्यता के दुनिया में सतयुग में जाने चाहते हैं।
रोशनी में जाए। जी।
तो जब हमारी चाहना ये है, ये जो बीच का समय है जिसको हम कहेंगे संगम युग, उसको हम कहेंगे डायमंड एज, कॉन्फ्लुएंस एज।
हम्म।
तो इस समय पर जितना जितना हम स्व को पहचानेंगे, हम परमात्मा के साथ जोत जो, जोत में जोत मिला करके चलेंगे, तो फिर उसमें जितना हम श्रेष्ठ कर्म करने चाहते हैं, अपना हम श्रेष्ठ कर्म का खाता बहुत बहुत सारी बातों में हम ऐड कर सकते हैं।
हम्म। राइट।
अभी तक तो आप सोचियो कि एक दिन में भी कितने बारी हम अंदर कुछ सोचते हैं और बाहर से कुछ और बोलते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
<laughs> या या सिचुएशन देख करके जो सत्य बात है हम कहेंगे मैंने झूठ नहीं बोला, परंतु हाँ ये तो बात ठीक है, मैंने पूरा सत्यता को भी नहीं स्पष्ट किया।
<laughs> आई थिंक कॉन्स्टेंटली ऐसा होता है। हम्म। हाँ। हम्म, हम्म।
तो हम कई बातें छिपाते हैं, कई बातें कुछ तोड़ मोड़ करके जोड़ करके सामने रखते हैं।
हाँ जी।
तो एक एक दिन का आप सोचो कितना हमारा hisaab kitab बनता गया है, बनता गया है। और आज जब ज्ञान की प्रकाशता है, मैं क्या सोचती हूँ, पुराने खाते को समाप्त करूँ, नए पुण्य कर्म के खाते को मैं आरंभ करूँ, और जो चुकतू करने का तरीका है पास्ट के खाते का, उसमें हाँ मुझे अभी कुछ देह के अभिमान के वश कर्म नहीं करना है, मुझे और कुछ उस परमात्मा के विस्मृति से कर्म नहीं करना है।
हम्म।
ये दोनों बातों से मिस्टेक्स होती, परमात्मा को भूल गए, खुद को भूल गए, तो नेचुरली गलतियां होती रहेंगी।
हम्म। राइट।
तो आज से जब से आत्मा की ज्योत जग जाती, हम ये संकल्प करते हैं कि मुझे परमात्मा के साथ में याद में रह करके, आत्म स्मृति में रह के अच्छे कर्म करनी है, जिससे अन्य आत्माओं को भी सुख मिलता जाए और हमारा पुराना दुख का खाता समाप्त होता जाए।
हम्म।
तो दिवाली के दिन उस प्रकाश में स्थिति में हम अपनी सतयुग की, सत्यता के युग की तैयारी करते हैं।
राइट। राइट। तो ये कह सकते हैं दीदी कि एक्चुअली दिवाली हिंदू कैलेंडर में एक बहुत सिग्निफिकेंट फेस्टिवल है, बट जैसे आपने बताया कि जब जोत से जोत जगती जाएगी तो फिर तो ये एक यूनिवर्सल फेस्टिवल हो गया। आई थिंक हम सबके लिए।
बिल्कुल, आजकल लंदन में भी दिवाली इन द स्क्वायर जब मनाते हैं ट्रफाल्गर स्क्वायर में, हज़ारों की संख्या में सभी लोग इकट्ठे होते, न सिर्फ हिंदू, जैन, सिख, परंतु जो लोकल कम्युनिटी वाले हैं वो भी आ जाते हैं, क्योंकि जब खुशी का माहौल होता है, जब लाइट्स होती है तो सब उसमें शामिल होने चाहते हैं।
हम्म। हम्म, राइट। हम्म,
परंतु सचमुच जब हम खुद अपने आप को जानते हैं तो उस ज्योत से हर एक आत्मा को हम कुछ न कुछ रोशनी दे सकते हैं, तो उन्हों की आत्मा भी ज्योत उन्हों की जग जाए और वो भी इसी प्रकार से बातें समझ करके और आगे अपने जीवन में सुख और शांति की प्राप्ति कर सके।
हम्म, हम्म। यस दीदी, और अ, मतलब इट मीन्स कि अभी जो दिवाली जो आ रही है, rather than lighting the lamps, मतलब हम जो अर्दन लैम्प्स जलाएंगे उसके साथ साथ हम आत्म दीपक को भी जगाएं। और आपने कहा कि जो हमारे अंदर अ, गुण और शक्तियां हैं वो भी हम दूसरों को दें, तो आई थिंक मन का अंधकार वैसे ही समाप्त हो जाएगा।
और खुद को जानने से हमें दोनों बातें की पहचान होती, अपने गुण क्या है, विशेषताएं क्या है और अवगुण क्या है।
हम्म, हम्म,
नहीं तो इंसान या तो डिप्रेशन में चला जाता है अपने अवगुणों को देखकर, नहीं तो अहंकार में आ जाता कि मेरे जैसा व्यक्ति इतना अच्छा कोई है नहीं।
जी। हम्म,
और रियलिटी तो ये है कि हर व्यक्ति में आजकल तो दोनों प्रकार की बातें हैं, नेगेटिव एंड पॉजिटिव।
हम्म, हम्म, राइट।
तो यदि ज्ञान की प्रकाशता है तो हम उस ज्ञान के इल्यूमिनेशन से समझते हैं कि जो मेरे अंदर गुण है वो तो परमात्मा का दिया हुआ वर्षा है, तो उन गुणों को मैं सेवा में लगाऊं और जितना वो सेवा में लगते जाएंगे उतनी मुझे दुआएं मिलेंगी।
हम्म, राइट। हम्म, हम्म,
और फिर जो अवगुण है उसको भी मैं स्वीकार करती हूँ कि हाँ सचमुच रियलिटी में ये मेरी ही कमियाँ हैं, परंतु परमात्मा फिर ऐसे शक्ति भी देता, न सिर्फ हम उन्हों को पहचाने परंतु उन्हों को समाप्त भी करें।
हम्म, हम्म,
तो दोनों बातें साथ साथ चल रही है।
हम्म, दोनों।
योग के द्वारा अपने अवगुणों को भगाना, समेटना, योग अग्नि से उनको जला करके समाप्त करना और साथ साथ गुणों की धारणा हम करते चले।
हम्म, जी। तो दीदी अ, ये बहुत हमें आज इतनी अच्छी समझ मिली कि एक्चुअली हम दिवाली किस तरह से मनाएं, क्योंकि आज तक हम सब कुछ कर रहे हैं लेकिन वास्तविक अर्थ नहीं जानने की वजह से मन में वही अंधेरा है, बस हम बाहर से लाइट्स जलाते जा रहे हैं। Thank you so much for sharing this knowledge with us.
Om Shanti. Thank you.
Om Shanti. Thank you दीदी। बहुत ही अच्छा, हम सब ने ये समझा कि किस तरह से दिवाली सिर्फ बाहरी दिए नहीं बल्कि हम अपने अंदर के दिए को भी जलाएं, यानी अपने आत्मा के दिए को जलाएं, आत्मिक सशक्तिकरण करें और अपने अंदर के गुणों को पहचानें और उन्हें पहचान कर आइए इस दिवाली हम एक दूसरे को इन्हीं डिवाइन वर्च्यूज़ की गिफ्ट करें, जिससे हमारे खाते में दुआएं भर जाएं और दूसरों के खाते में खुशियां ही खुशियां भर जाएं।
ऑन दैट नोट आप सभी को बहुत बहुत दिवाली की शुभकामनाएँ। Happy Diwali.
जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा। जगमग हो जगमग हो सतयुग का तेज, कलयुग का अंधेरा मिट जाएगा।